शांतिवन से अनुष्का गर्ग रिपोर्ट कर रही हैं। अनुष्का, जहां पर आप इस वक्त मौजूद हैं, आपके आसपास में देख पा रही हूं वहां पर भी वाटर लॉगिंग के हालात हैं, ट्रैफिक भी बहुत धीमी रफ्तार से सुबह के साथ ही बहुत आगे बढ़ रहा है। क्या तस्वीरें हैं, दिखाइए भी और बताइए भी अनुष्का।
बिल्कुल निधि, जहां मैं खड़ी हूँ असल में कोई रिहायशी इलाका नहीं है, बल्कि यहाँ पर जो एक चौराहा है, महात्मा गांधी मार्ग जो है। आपको मैं एक बार यहाँ की सीधी तस्वीर दिखाना चाहूँगी। आप देख सकते हैं किस तरीके से चारों तरफ यहाँ पर पानी जो है वो भरा हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पर सुबह से हमारी टीम मौजूद थी। पहले पानी का लेवल इतना नहीं था जितना अब देखने को मिल रहा है और इसका बहाव इतना ज़्यादा तेज़ है कि एक जगह पर खड़े रहना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल जो है वो साबित हो रहा है। आगे की कुछ तस्वीरें हम आपको दिखाएंगे यहाँ पर किस तरीके से जो गाड़ियाँ जा रही है उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बहुत सारी गाड़ी थी जो यहाँ पर रुक गई थी। कई स्कूटी चालक जो है वो इसी पानी में स्कूटी आगे ले जाने के चक्कर में पानी में गिर गए थे और साथ ही साथ लोगों के लिए कहीं ना कहीं भारी समस्या जो है उसका कहीं ना कहीं सबब बनकर आई है। लगातार जिस तरीके से ये पानी बह रहा है, यहाँ पर जो ये रास्ता है आप देख सकते हैं ये आईटीओ से कनेक्ट होता है। उसके अलावा जो दूसरा रास्ता है वो राजघाट से कनेक्ट होता है। तीसरा जो रास्ता है वो चांदनी चौक को जोड़ता है और चौथा रास्ता जो है वो लोहा पुल की तरफ जाता है। साफ तौर पर हम देख सकते हैं कि लोहा पुल की तरफ से यहाँ पर पानी इधर की तरफ आता हुआ नजर आ रहा है। चौराहा है ये मेन चौराहा, जहाँ से अक्सर कई लोग आना जाना जो है वो करते हैं। रोजाना यहाँ से बहुत सारे लोग जो है वो कम्यूट करते हैं। लेकिन हालात कुछ ऐसे, मैं अपने कैमरा पर्सन पीयूष से रिक्वेस्ट करूंगी एक बार नीचे की कुछ तस्वीरें दिखाएं। आप देख सकते हैं पानी के जो बहाव पर अगर आप नजर डालेंगे तो किस तरीके से काफी तेज रफ्तार में यहाँ पानी बहता हुआ नजर आ रहा है और हर घंटे यहाँ पर पानी का जो लेवल है वो बढ़ता नजर आ रहा है। जब हमारी टीम यहाँ पर शुरुआत में आई थी तब इतना पानी देखने को नहीं मिल रहा था। आप देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ आने जाने वाले जितने भी लोग हैं उनको कितनी ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। बहुत से लोग गाड़ी चलाते के साथ जो है नीचे उतर गए, बहुत से लोगों की गाड़ियाँ जो है वो बंद हो गई और हाथों से घसीट कर अब गाड़ी ले जाने की नौबत आ रही है। दिल्ली पुलिस लगातार यहाँ पर है, जितने भी लोगों को परेशानी हो रही है उनको यहाँ पर मदद करने के लिए दिल्ली पुलिस लगातार यहाँ पर तैनात है। सारे रास्तों को बंद किया गया है, चारों तरफ बैरिकेडिंग्स लगाई गई हैं और हालात तो ऐसे हैं कि जो बैरिकेडिंग्स लगाई गई हैं वो भी अब आधी डूब चुकी हैं। तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा परेशानी का जो है माहौल है। यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो अपने घर से निकल चुके थे और उनको ये नहीं पता था कि चौराहे तक में पानी पहुंच जाएगा, क्योंकि लोगों के लिए भी पहली बार है।
जी
बहुत सारे लोग तो सिर्फ ये देखने के लिए आए हैं कि आखिर ऐसा हो कैसे सकता है।
बिल्कुल अनुष्का, और कई ऐसी मजबूरियां हैं उसके चलते लोग निकल रहे हैं बाहर, ऑफिसेज तक पहुंचना है, कई व्यापारी हैं जो सुबह से निकलते हैं घर से बाहर, जीवन यापन करना है बहुत जरूरी है और मजबूरी भी है।
बहुत से लोगों से जब हमने बातचीत की तो उन्होंने कहा कि
तरुण हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। तरुण, आपने तस्वीरें दिखाई आईटीओ की, दिक्कत यह है यहाँ पर कि ट्रैफिक की व्यवस्था भी यहाँ पर चरमराती नजर आ रही है क्योंकि जगह जगह पानी इस वक्त भरा हुआ है, एक के पीछे एक यहाँ पर जो गाड़ियां हैं वो नजर आ रही हैं, टू व्हीलर्स हों, साइकिल्स हों, इस बीच मझधार से अपने आप को निकालने की कोशिश लोग कर रहे हैं। ऐसे में बहुत जरूरी है लोगों तक भी ये संदेश पहुंचना कि ऐसा वो ना करें, लेकिन क्या करें, मजबूरी भी है, जिंदगी पर ब्रेक नहीं लग सकता।
देखिए, बिल्कुल आप देख सकते हैं एक टू व्हीलर चालक है, बाबा हैं, बुजुर्ग हैं, उनका स्कूटी खराब हो गया है और वो किस तरह से स्कूटी को रेंगते हुए आगे जाने के लिए मजबूर हैं। ये तस्वीरों के जरिए लोगों को एहतियातन आईटीओ क्रॉस करने से इस समय परहेज करना चाहिए, क्योंकि अगर आपका व्हीकल खराब हो गया तो शायद आप जोखिम में आ सकते हैं। जहां तक मेरी नज़र जा रही है, जो सेक्रेटेरिएट की तरफ, दिल्ली सेक्रेटेरिएट की तरफ ब्रिज है, उसके नीचे जो वाटर लॉगिंग है वो और ज़्यादा डेंस है। करीबन 4 से 5 फुट का पानी भरा हुआ है और जो टिल्ट रोड है, यानी कि जहां पर डिवाइडर है, वहां पर थोड़ा कम पानी है, जिसके कारण वाहन वहीं से गुजरते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन इलेक्ट्रिक पोल है इस डिवाइडर के बीच में, और थोड़ी देर पहले झंझनाहट जिस व्यक्ति को महसूस हुई थी, मुझे आशंका लगी कि वो ठीक ठाक हो। अब एक महिला की स्कूटी देखिए बीचों बीच फंस चुकी है, उनके पीछे एक पुरुष की स्कूटी फंस चुकी है और उसके पीछे लगातार कतार है। वाहन खराब हो रहे हैं। इस समय जोखिम लेना बेहद खतरनाक साबित हो सकता है। ये दर्शकों को देखना बहुत ज्यादा जरूरी है। मान लिया जाए प्रशासन की लाख गलतियां थी, उनकी तैयारी नहीं थी, लेकिन हर एक व्यक्ति का परिवार होता है, हर एक व्यक्ति के बीवी बच्चे होते हैं। लिहाजा इस तरह की तस्वीरें देखने से पहले, इस तरह से घर से निकलने से पहले आप अपने बीवी बच्चे की शक्ल देखेंगे तो शायद दफ्तर में कहेंगे कि मैं खतरनाक स्थिति से नहीं गुजर सकता हूं। अपनी जान को जोखिम में डालकर फिर भी लोग काम करने के लिए निकले हैं। ये तस्वीरें उन लोगों के लिए एक तरह से वेकअप अलार्म है जो इस समय अभी भी घर से निकल रहे हैं और उनको शायद लग रहा है कि सेंट्रल दिल्ली क्रॉस करते हुए वो ईस्ट दिल्ली पहुंच जाएंगे, या फिर जो ईस्ट दिल्ली के अंदर कर्मचारी काम करते हैं उनको लगता है कि वो करोल बाग पहुंच जाएंगे, तो उन्हें बहुत जोखिमपूर्ण स्थिति से गुजरना होगा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट तब भी एक सेफर ऑप्शन है। आप मेट्रो का इस्तेमाल कर सकते हैं, डीटीसी बसों का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो ज़्यादा जोखिम भरी भी नहीं है और ज़्यादा फ्लीट रहती है, उनके अंदर ज़्यादा पैसेंजर्स भी रहते हैं, सड़कों के ऊपर ट्रैफिक भी कम होता है। जो इस समय दिल्ली के अंदर त्राहिमाम मचा हुआ है, ऐसे में प्रशासन का साथ देना लोगों को बेहद जरूरी है।
बिल्कुल तरुण, आपने सही कहा, ये और ऐसे हर हालात दिल्ली वासियों के लिए एक वेकअप अलार्म है।
महामारी के वक्त भी तो ऐसा।
क्यों? क्योंकि देखिए जिस तरीके से जहां तहां वाहन फंसे हैं, निजी वाहनों को न लेकर लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट का सहारा ले, क्योंकि ये जहां तहां फंसे हुए नजर आ रहे हैं। तस्वीरें दर्शाने के लिए काफी है तरुण, चूंकि आप इस हाल में इस वक्त रिपोर्ट कर रहे हैं, लिहाजा अपना भी ख्याल रखिए। तस्वीरों पर हम एक बार फिर लौट रहे हैं, ये आईटीओ के विजुअल्स हैं। तरुण जो है टॉप व्यू हमको दिखा रहे थे कैसे भयावह हालात हैं। ये सेंट्रल दिल्ली की वो प्राइम लोकेशन है जो आसपास के सारे महत्वपूर्ण रूट्स को जोड़ती है, कनेक्टिविटी इसकी सबसे ज्यादा, और यहां पर हालात जर्जर हो चुके हैं। प्रशासन की पैरालाइज सिचुएशन बताने के लिए काफी है कि किस तरीके से पूरी की पूरी व्यवस्था चरमरा चुकी है। तरुण के पास हम फिर लौटेंगे। तरुण, हम देख पा रहे हैं कि जो निजी वाहन पर लोग निकल रहे हैं अपने अपने गंतव्य के लिए, वो फंसे हुए ज्यादा नजर आ रहे हैं, लिहाजा पब्लिक ट्रांसपोर्ट को लोग अवेल करें, वही पहली प्राथमिकता होनी चाहिए। एक बार फिर से तस्वीरों पर लौटते तरुण कालरा के साथ सेंट्रल दिल्ली की ITO location. Tarun, over to you.
देखो क्या हालात हो रहे हैं।
घर में सुबह निकलने से पहले नहीं पता था कि आईटीओ पर इतना वाटर लॉगिंग है।
पता नहीं था, ये पता नहीं था।
आप कहाँ काम करते हैं?
मैं इसमें करता हूँ डीडीए में।
ये विकास मार्ग, विकास भवन।
हाँ, विकास मीनार।
देखिए, ये एक अपने आप में दिलचस्प वाकया है। मुझे ये दूसरे कर्मचारी दिखे हैं जो डीडीए में काम करते हैं और उनका वर्क फ्रॉम होम नहीं है, उनका दफ्तर बंद नहीं है। ये जो कर्मचारी यहाँ पर अपनी जान को जोखिम में डालकर आगे विकास मीनार की तरफ जा रहे हैं, जो आईटीओ के ऊपर सबसे ऊंची बिल्डिंग है, विजिबली आराम से देखा जा सकता है, वो बंद नहीं है। केंद्र सरकार के अधीन डीडीए आती है, एलजी उनके अध्यक्ष हैं। ये तब भी सरकारी कर्मचारी फिजिकली अपनी अटेंडेंस लगाने के लिए यहाँ पर आने के लिए मजबूर है। तो ऐसे में सरकारी जो आदेश है उनका फायदा क्या है? और इसी तरह की स्थिति, और शायद हो सकता है कि सबसे चूंकि बात हम नहीं कर पा रहे हैं, शायद वो सरकारी मुलाजिम ही हो, लिहाजा सरकार को ये समझना चाहिए कि अपने कर्मचारियों की जान वो जोखिम में ना डाले, या कम से कम अगर उनसे काम ही कराना है तो आजकल हाईली मॉडर्न टेक्नोलॉजीज है, हम वर्क फ्रॉम होम कर सकते हैं, फिजिकल ना होके भी हम जनता से जुड़े कामों को कर सकते हैं। समझ में आता है कि उनका पब्लिक ग्रीवियांस का काम है, पब्लिक को सुविधा पहुंचाने का काम है, लेकिन अगर इस तरह से कर्मचारी अपनी जान को जोखिम में डालते आते आएंगे तो किसी भी समय बड़ा हादसा होने की आशंका बनी रहेगी। मैं अभी भी कह रहा हूं कि सुबह से मुझे प्रशासन की एक अच्छी सूझबूझ महसूस हुई है कि सुबह 4 बजे से यहाँ पर डीटीसी बसें मुझे देखने के लिए मिल गई थी। यानी कि ये एक डेलिबरेट अटेम्प्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो कम्यूटर्स हैं उनको पब्लिक ट्रांसपोर्ट के ऊपर शिफ्ट किया जाए। ये एक मैसेजिंग आनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चूँकि माना कि जनसंख्या के हिसाब से दिल्ली के अंदर डीटीसी बसों की संख्या कम है, लेकिन सरकारी सूझबूझ का ये नतीजा है कि सुबह 4 बजे से डीटीसी की फ्लीट ऑन रोड थी। लिहाजा ये लोगों को समझना होगा कि अपने प्राइवेट वाहनों को वो इस समय त्याग दें और ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक ट्रांसपोर्ट का, मेट्रो और ज़्यादा सेफर ऑप्शन है, उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। सड़क के अंदर जल भराव है, डीटीसी थोड़ा सा और जोखिम बढ़ा है, लेकिन मेट्रो किसी भी जगह पर और उसका ऑपरेशन बाधित हुआ हो इस तरह की सूचना नहीं है। सिर्फ एक यमुना बैंक के मेट्रो स्टेशन की एंट्री एग्जिट को सिर्फ छोड़ दें, मेट्रो अंदर ऑपरेशनल है, लिहाजा उस स्टेशन के अलावा किसी भी स्टेशन के क्लोजर की खबर नहीं आई है। लिहाजा इस समय जो दिल्ली की रीढ़ की हड्डी माना जाता है डीएमआरसी मेट्रो सबसे बेहतर ऑप्शन है।
जी
और फिर भी अगर घर से आप निकलने से बाद भी अगर यमुना के किनारे के अंदर आपका कोई घर है, मान लीजिए मॉडल टाउन में आपका घर है, मान लीजिए आप सिविल लाइंस इलाके में रहते हैं या फिर आप जखीरा के पास रहते हैं, वहां पर भी फ्लड आया है तो उसमें जोखिम साबित।
जी बिल्कुल, ये लोगों तक एक मैसेज पहुंचाने की भी जरूरत है तरुण, और लोगों को ये समझना भी होगा। हालांकि जैसा कि आप बता रहे थे कि लोगों को पहले से ये अंदाजा नहीं था कि इतना ज्यादा पानी रात भर में सड़कों पर आ जाएगा। राजघाट, आईटीओ, लाल किला सब कुछ उस वक्त डूबा हुआ नजर आ रहा है। लोगों से भी हमारी ये अपील है कि वो ध्यान रखें, एहतियात बरतें, सावधानी पूर्वक कदम उठाते रहें। बहुत शुक्रिया आप तमाम सहयोगी का हमारे साथ जुड़ने के लिए।
Zee News.